नमस्कार दोस्तों हो जाती है तब आपको यह एसास होता है कि अरे यह तो बड़ी प्रॉब्लम है क्या करूँ मान लिजिए आप एक हुनहार विद्यार्थी हैं अच्छा स्कोर करते हैं पर भीड के सामने बात करने में डर सा लगता है इसलिए खत्राते हैं क्या करें आप यूट्यूबर हैं आपका कंटेंट बहुत अच्छा है पर आपकी स्पीच में अकसर कई गलतियां हो जाती हैं जो खुद आपको भी पता नहीं चलती हैं जिससे इंपक्ट जोड़दार नहीं पड़ता क्या करें आप भारत के मूल नागरिक नहीं पर शुद्ध हिंदी बोलना चाहते हैं क्या करें आप ओनलाइन चैनल खोलना चाहते हैं पर आपकी एंकरिंग यानि वोकल प्रेजेंटेशन में कई उच्छारण की तुरुटियां हैं क्या करें आप एक कमपणी करमचारी हैं महनती भी हैं पर सेमिनार्स में या स्टेज पर या ग्रुप के सामने बोलना पड़ जाए तो सिट्टी पिट्टी गुम हो जाती हैं क्या करें? आपके भाशा में आंचलिक बोली का असर ज्यादा नजर आता है। लोग टोखते हैं। कुछ तो मजाग भी उड़ाते हैं। क्या करें। आप एक अभीनेता बनना चाहते हैं। पर डायलॉग बोलनी की बारिकिया नहीं जानते। क्या करें। रुकी अभी कॉल मत कीजिए। फ़ले सुन लीजे। ये नमर है हेमंत राइपुरिया का। जो की एक ठेटर आटेस्ट और आटिंग ट्रेनर हैं। जिनका स्पेशलाइजेशन है वाइस एंड स्पीच। पिछले बाइस सालों से रंगमंच की दुनिया में अभिने का जोहर दिखाने वाले हेमंत राइपुरिया ने अनेक लोगों को अभिने का प्रशिक्षन दिया। और अनेक नाटकों का निर्देशन भी किया। भारत ही नहीं, विश्व के किसी भी कुने से, बस फोन से और वट्सेप से, घर पर ही आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा। इनके यहां आपको मिलेगी वोईस इन स्पीच क्लासेस, ओनलाइन। तोलमोल, जोडबंदी, खीचतान, सजावट, सब आजाएगा। अभी वट्सेप कीजिए और अपनी समस्या उन्हें बताईए। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए। क्या पता समस्या कहां कहां चुपी बैठी हो। धन्यवाद।